Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel technical Mantosh Dey में। सो फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। सो फ्रेंड्स, पीएम ग्रामीण आवास योजना का जो न्यू लिस्ट है, जो 2022 का न्यू लिस्ट है, वो जारी कर दिया गया है फ्रेंड्स। तो किन लाभार्थी का नाम लिस्ट में आया है और किसका नहीं आया है फ्रेंड्स, तो अगर आपको ये जानना है फ्रेंड्स, आपको इस वीडियो के अंत तक बने रहना होगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग जानते हैं कि प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना का लिस्ट किस तरह से निकालेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने मोबाइल के गूगल क्रोम को ओपन कर लेना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग गूगल क्रोम को ओपन करते हैं। गूगल क्रोम को ओपन कर लेने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सर्च में टाइप कर देना होता है friends R H reporting reporting dot N I C dot in. तो फ्रेंड्स, आपको ये टाइप कर लेने के बाद फ्रेंड्स सर्च पे क्लिक कर देना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग सर्च पे क्लिक करते हैं। जैसे सर्च पे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है फ्रेंड्स थ्री लाइन। तो ये थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग ये थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आवास शॉप, डॉक्यूमेंट, गाइडलाइंस, उसके बाद स्टेक होल्डर्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है आवास सॉफ्ट। तो फ्रेंड्स, ये वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रिपोर्ट का ऑप्शन। तो फ्रेंड्स, ये रिपोर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। इस पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन सी, उसके बाद ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे उसी तरह आपको ऑप्शन ई में देखने को मिल जाएगा S E C C reports. तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो आपका पॉइंट फोर है फ्रेंड्स, ये पॉइंट फोर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है category wise S E C C data verification summary. तो फ्रेंड्स, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो हम लोग इस पर क्लिक करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम लोग जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा एम आई एस रिपोर्ट्स। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है ऑल स्टेट। तो फ्रेंड्स, आप जिस स्टेट का देखना चाहते हैं, जिस स्टेट का आप पता करना चाहते हैं कि उस स्टेट का ग्रामीण आवास योजना क्या है उसका लिस्ट क्या है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको स्टेट को पहले सेलेक्ट कर लेना होता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो आपको कैप्चा कोड दिख रहा है, ये कैप्चा कोड को आपको टाइप करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे पहले हम लोग स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, उसके बाद फ्रेंड्स अपना जो वो ग्राम है उसको सिलेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग को यहाँ पे स्टेट को सिलेक्ट करना होता है। तो आप जिस स्टेट का देखना चाहते हैं फ्रेंड्स उस स्टेट को आपको सिलेक्ट कर लेना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग यहाँ पे झारखंड को सिलेक्ट करते हैं। झारखंड को सिलेक्ट कर लेने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अब करना क्या है, डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करना होता है। तो चलिए हम लोग डिस्ट्रिक्ट को भी सिलेक्ट करते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग अपना जो डिस्ट्रिक्ट है फ्रेंड्स वो डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है ब्लॉक का ऑप्शन। तो फ्रेंड्स हम लोग चलिए ब्लॉक को भी सिलेक्ट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देख सकते हैं आपका जो डिस्ट्रिक्ट का जो ब्लॉक है सारा ब्लॉक आपको दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ से आप जिस ब्लॉक का देखना चाहते हैं उस ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेना होता है। तो हम लोग इसको सिलेक्ट करते हैं। ब्लॉक को सिलेक्ट कर लेने के बाद फ्रेंड्स उसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो ग्राम है उसको आपको सिलेक्ट करना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स हम लोग का अपना जो ग्राम है उसको सिलेक्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ से अपना ग्राम को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको कैप्चा कोड देखने को मिल रहा है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो कैप्चा कोड है ये थर्टी सेवन प्लस सिक्सटी। तो फ्रेंड्स ये दोनों को ऐड करके आपका जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट को आपको यहाँ पे फिल कर देना होता है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे फिल कर देते हैं। फिल कर देने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ जो सबमिट का बटन दिख रहा है ये सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना होता है। तो हम लोग सबमिट वाले बटन पे क्लिक करते हैं। जैसे क्लिक करेंगे फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको करना क्या है, थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको नीचे आना फ्रेंड्स नीचे जैसे ही आइएगा फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, पंचायत। उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स जो लाभार्थी है बेनिफिशियरी नेम फ्रेंड्स जिसका आवास योजना में नाम आए फ्रेंड्स वो नाम यहाँ पे आपको देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे उसके फादर का नाम देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद मदर का नाम देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स उसका कैटेगरी देखने को मिल जा रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको प्रायोरिटी का भी ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, अपना जो प्रधानमंत्री आवास योजना है उस योजना के तहत जिन लाभार्थियों को नाम आया फ्रेंड्स वो नाम को यहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो न्यू लिस्ट जारी किया गया फ्रेंड्स आप उस न्यू लिस्ट 2022 को निकाल कर देख सकते हैं कि उसमें आपका नाम आया है या नहीं आया। तो फ्रेंड्स इस तरह से हम लोग जो प्रधानमंत्री ग्राम ग्रामीण आवास योजना का लिस्ट है उसको हम लोग निकाल कर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये वीडियो आपको समझ में आ गया और आप भी बहुत ही आसानी से अपना जो प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना है उसको निकाल कर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरे वीडियो पर एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नहीं आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए फ्रेंड्स thank you.